हाय एवरीवन, मैं अश्विन। आज हम idioms and phrases का लेक्चर नंबर 22 पढ़ेंगे। इस सेशन का पीडीएफ डॉक्यूमेंट आप सभी से शेयर किया गया है। मैं idioms and phrases batch में पीडीएफ डॉक्यूमेंट ये सोच कर देता हूँ कि ताकि आपको कभी रिवाइज करना हो और आप चाहते हो कि वीडियो सेशन ना देखना पड़े, ऐसे ही डॉक्यूमेंट के थ्रू हम रिवाइज कर लें तो वो डॉक्यूमेंट आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। सामने स्क्रीन पे आपको पहला ईडियम दिख रहा है, drink life to the lees. पहली बात, ये एक पॉजिटिव ईडियम है, सकारात्मक अर्थ है। ये देखिए, live life to the fullest, मतलब जीवन को भरपूर तरीके से जीना। फिर से सुन लीजिए, live life to the fullest. Fullest का मतलब भरपूर तरीके से, जिंदगी का बेस्ट पार्ट जीना, जिंदगी को भरपूर तरीके से जीना, जितना एडवेंचर हो सकता है उतना एडवेंचर करना, हाँ, जितना नया आप कर सकते हैं, जितना रिस्क ले सकते हैं लाइफ में, जितना एंजॉय कर सकते हैं उतना एंजॉय करें, कुछ भी ना छोड़ें। ये जो लीस आप देख रहे हैं, इमेज देखिए, ये आपको बॉटल्स देख रही हैं जो कि बियर की हैं, वाइन की हैं। लीस किसी भी बॉटल की तली को कहा जाता है, जो तलछटी होती है उसको ना लीस कहा जाता है। लीस, किसी भी बॉटल की जो तलछटी होती है उसको लीस कहा जाता है। अब आप समझिएगा, कोई शराबी शराब पी रहा है, कोई शराबी शराब पी रहा है, तो वो क्या करता है यूजुअली, <laughs> वो बॉटल को जब वो लास्ट पैक बना रहा होता है, लास्ट पैक, तो वो बॉटल को जब उल्टा करता है तो वो शराब की एक बूंद को भी वेस्ट नहीं करता, वो शराब की एक बूंद को भी वेस्ट नहीं करता, तो वो बहुत एक एक बूंद को गिरा लेता है। जनरली ऐसा होता है कि वो शराब को मतलब ग्लास में डालने के बाद उसको उसका कैप बंद कर देता है और बंद करके कैप को उल्टा ही रख देता है, और कुछ देर के बाद धीरे धीरे जो एक दो चार बूंद होते हैं वो छन करके आ करके कैप में आ जाते हैं। फिर वो उस कैप को खोल करके भी उसमें जो एक दो बूंद होती है शराब, उसको भी वो अ, अपने पैक में ही मिला लेता है। मतलब एक बूंद भी शराब का वेस्ट जाने नहीं दिया उसने। This is called to drink life to the least. पूरा भरपूर दोहन करना, पूरा पैसा वसूल करना जिसको कहा जाता है। ये ईडियम आर्म्ड फोर्सेस से आया है सर। हाँ, ये ईडियम आर्म्ड फोर्सेस से आया है। कहा जाता है कि आपने अगर सैन्य बल ज्वाइन करके रखा तो उससे बेहतर एक्सपीरियंस लाइफ का कहीं और है ही नहीं, है ना। Army is an opportunity, Indian armed forces are an opportunity to drink your life to the least, है ना, बेस्ट ऑफ लाइफ, है ना, जो बेस्ट पार्ट है लाइफ का वो जीना। जी, एग्जाम्पल देखिए, जैसे लोग कहते हैं join the army and drink life to the least. मैंने बोला ना कि ये ईडियम ही आया है इन आर्म्ड फोर्सेस से। तो drink life to the least का मतलब है पूरा पैसा वसूल करना, बहुत भरपूर तरीके से जीवन को जीना। ड्रॉप लाइक फ्लाइज, फ्लाइज मतलब कीड़े मकोड़े, मक्खियां जिसको आप कह सकते हैं। हाँ, आप कभी देखिए रोशनी होती है, बहुत सारी मक्खियां जो हैं इधर उधर मंडराती हैं उस रोशनी की, उस रोशनी के। फिर दो तीन चार घंटे के बाद या सुबह आप देखते हैं कि बहुत भारी संख्या में वही मक्खियां जो है जमीन पर पड़ी हुई मिलती हैं। So drop like flies, image देखिए, ये देखिए, मक्खियों के जैसे, फ्लाइज के जैसे भारी संख्या में जब लोग मर जाएं, कोलैप्स कर जाएं, तो इसी को कहा जाता है drop like flies. Like flies resemble कराया जा रहा है, मक्खियां ही नहीं मरनी है, मक्खियों के जैसे जब इंसान मरने लगे, जैसे कोविड की वजह से आप ले लीजिए, हाँ, लाखों की संख्या में लोग मर गए पूरी दुनिया में। So they have, people have dropped like flies. या कहीं पर बाढ़ आ जाए, कहीं पर भूकंप आ जाए, तो उसमें भारी संख्या में लोग मर जाते हैं ना। This is called to die और collapse in large numbers. <clears throat> Die और कोलैप्स इन लार्ज नंबर्स, भारी संख्या में जब लोग मर जाएं तो उसी को कहा जाता है ड्रॉप लाइक फ्लाइज। अब एग्जाम्पल देखिए, people dropped like flies in the recent earthquake in Nepal. Nepal में भूकंप आता है और उसमें भारी संख्या में लोग मर जाते हैं, जैसे कि मक्खियां मर गई हों। आप ये इमेज का भी सहारा ले सकते हैं, ठीक है। और मक्खियां भारी संख्या में मर जाती हैं जब वो रोशनी से टकरा रही होती हैं बार बार। So this is called to drop like flies when people die in large numbers. Dutch courage, Dutch, Dutch देश के नागरिकों को कहा जाता है, डच पीपल होते हैं। डच पीपल जो है habitually, Dutch countries, Dutch people habitually बहुत ज्यादा ड्रिंक करते हैं, ठीक। जब आप इस इडियम को गूगल करेंगे, इसकी हिस्ट्री को चेक करेंगे तो पता चलेगा कि डच पीपल की टेंडेंसी होती है कि, या होती थी, आ, माना जाता है कि वो लोग बहुत बड़े नशेबाज होते, बहुत ज्यादा ड्रिंक करते हैं। तो डच करेज का मतलब है कि वो करेज जो डच पीपल के अंदर हो सकता है, कब हो सकता है? जब वो शराब के नशे में हो। डच करेज का मतलब यही है कि जब आप शराब पी रखे हो, जब आपने बहुत सारी शराब पी रखी हो और फिर आप जो बोल रहे हो, फिर जो आप में हिम्मत आ गई हो, है ना। जैसे एक लड़का लड़की को प्रपोज नहीं कर पाता है, लेकिन वो नशे की हालत में बहुत कुछ बोल जाता है उससे। This is called Dutch courage, है ना। फिल्म का हीरो भी कई बार ऐसा करता है। Courage, confidence that you get when you drink alcohol, when you drunk, जब आपने पी रखी है, फिर आप में जो हिम्मत है, फिर आप में जो कॉन्फिडेंस आ रहा है, that comes out of your Dutch courage. Dutch people से रिलेट करिए। It is just a Dutch courage, he doesn't actually mean it. वो जो कुछ भी कह रहा है अभी वो सिर्फ डच करेज है, पी रखी ना इसलिए इतना बड़बड़ा रहा है, इतना बोल रहा है, बाकी इसका ऐसा कोई मतलब नहीं है। बहुत से लोग शराब के नशे में बहुत ऊटपटांग बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं।
है ना। बाद में पता चलता है नहीं उनका ऐसा मतलब तो नहीं था, he doesn't actually mean it. जैसे कोई व्यक्ति जो वैसे शाई नेचर का हो, शराब के नशे में हो और फिर बहुत मजाक कर रहा हो किसी से, तो ऐसे तो नहीं मजाक करता, शराब पी रखी है इसलिए मजाक कर रहा है, तो ये डच करेज है। बाकी जो मजाक कर रहा है उसको आप सीरियस नहीं लेंगे। Eat humble pie, eat humble pie का मतलब है अपोलोजाइज करना, रिग्रेट करना, माफी मांगना जिसको कहा जा सकता है। आपसे कोई गलती हुई हो फिर जिसके लिए आप शर्मिंदा हो, रिग्रेट करें, है ना। The writer had to eat humble pie when the reviewers pointed out numerous factual errors in his book. Writer को माफी मांगनी पड़ी, रिग्रेट करना पड़ा जब समीक्षकों ने उसकी किताब में बहुत सारी तथ्यों को लेकर के गलत बातें ढूंढी, हाँ, कि कोई घटना फला तारीख में हुई थी तो उसका सन तारीख बदल गया, एरा बदल गया है, सीक्वेंस बदल गया। तो जब किताब में बहुत सारी सत्य से संबंधित खामियां मिली, कमियां मिली, तो फिर ऐसे में राइटर को माफी मांगनी पड़ी, अपॉलोजी टेंडर करनी पड़ी। जैसे मैं अभी लेटेस्ट का बात बताऊं, एक नेटफ्लिक्स पे मूवी आ रही एके वर्सेस एके, ये अनुराग कश्यप और अनिल, अनिल कपूर साहब की बीच की मूवी है। अभी उसमें एयरफोर्स वाला एक इशू हुआ था कि अनिल कपूर साहब ने कुछ लैंग्वेज यूज करी वाइल वेयरिंग द यूनिफॉर्म, तो एयरफोर्स ने ऑब्जेक्शन किया कि ये अ, हमारे नॉर्म्स को नहीं दिखाता, हाँ, हम हम ऐसे बिहेवियर के साथ नहीं चलते। तो अ, अनिल कपूर साहब ने अनकंडीशनल अपॉलोजी टेंडर करी है, उनसे अनजाने में जो गलती हुई जिसके लिए उन्हें फिर माफी मांगनी पड़ी है ना। He agreed to eat humble pie या he in fact ate humble pie, इस तरीके से। तो आगे बढ़ते हैं, ईट वंस वर्ड्स। अब आप समझो, अपने शब्दों को खाना, अपने शब्दों को खाने का क्या मतलब हुआ? अपने शब्दों को वापस लेना। अपने शब्दों को खाने का क्या मतलब हुआ? अपने शब्दों को वापस लेना, है ना। कुछ आपने बोला, फिर आपको लगा आपसे ने तो गलत बोल दिया, तो आपने कहा मैं अपने शब्दों को वापस लेता हूं, टेक योर स्टेटमेंट बैक, अपने शब्दों को वापस लेना। So be careful before you speak, else get ready for eating your words. हाँ, कोई कह रहा है कुछ भी बोलने से पहले सतर्क रहें, सावधान रहें, वरना अपने शब्दों को वापस लेने के लिए भी तैयार रहें, क्योंकि अगर आपने सावधानी पूर्वक नहीं बोला कुछ तो वो गलत भी हो सकता है। Then you have to eat your words. Eke out, eke का मतलब होता है पैसों का बंदोबस्त करना, लाइवलीहुड को अरेंज करना, अरेंज करना, दो वक्त की रोजी रोटी कमाना। एक, एक का रिलेशन मनी से होता है सर, रिसोर्सेस से होता है, ठीक, संसाधनों को जुटाना, उन्हें एक करना। तो एक आउट करने का क्या मतलब हुआ? पैसे जुटाना, रोजी रोटी का बंदोबस्त करना, एक आउट करना, है ना, टू अर्न लाइवलीहुड। क्या मीनिंग हो जाएगा? टू अर्न लाइवलीहुड, पैसों का बंदोबस्त करना, पेट पालना जिसको कहा जा सकता है। ये देखिए, He worked at two jobs, वो दो नौकरियाँ करता है in order to eke his income out, ताकि वो अपनी इनकम को बढ़ा सके, है ना, अपने अपनी इनकम को इंक्रीज कर सके, अपना पेट पाल सके, अपने घर वालों की देखभाल कर सके। नंबर सेवन देखिए, एंड इन स्मोक, बड़ी ही इजीली समझ सकते हैं। इस बात का खास ध्यान रखिए कि अगर कोई इडियम इजी लग रहा है तो ये नहीं कि फिर वो इंपॉर्टेंट नहीं हुआ। Important is important irrespective of it being easy और डिफिकल्ट। ये कहीं नहीं लिखा कि जो कठिन है वो ही इंपॉर्टेंट है या जो सरल है वो इंपॉर्टेंट नहीं। Important is just important. So end in smoke, धुआँ धुआँ हो जाना, है ना, चीजें जब समाप्त हुई तो सब धुआँ हो गया, तो जब सब धुआँ ही हो गया तो हाथ कुछ लगा नहीं लगा ना। हाँ, come to nothing, failure, fiasco, असफल प्रयास। आई बात समझ में? असफल प्रयास, come end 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 in smoke, सब धुआँ धुआँ हो गया आखिर में जाकर के, तो हाथ में कुछ आया ही नहीं, हाथ में कुछ आया ही नहीं, सब फेलियर हो गया, फियास्को हो गया। ये देखिए example, the cast spoke a lot about their newly released movie. Film की कास्ट ने, फिल्म के हीरो हीरोइंस ने और बाकी लोगों ने फिल्म की तारीफ खूब करी कि बहुत बढ़िया फिल्म है, but all ended in smoke when it flopped at the box office. लेकिन सब कुछ तबाह हो गया, सब कुछ बेकार हो गया जब वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप हो गई, सब धराशाही रह गया, धरा का धरा रह गया। जैसे अभी कुछ वक्त पहले एक मूवी आई थी कलंक, बहुत बड़े बड़े एक्टर और एक्ट्रेसेस थे, बहुत बातें हो रही थी, ब्लॉकबस्टर मूवी होगी, है ना, will be the most successful most movie of the year, most commercially successful movie of the year. लेकिन क्या हुआ, मूवी तो मतलब फ्लॉप हो गई थी बॉक्स ऑफिस पे। फेबियन पॉलिसी, अगला इडियम है क्या, फेबियन पॉलिसी। फेबियन पॉलिसी का मतलब होता है the policy of delaying work, काम को डिले करना, देरी करना एक तरीके से, फेबियन पॉलिसी। अब इसको कैसे समझेंगे, ये जो फेबियन वर्ड आप देख रहे हैं ना, ये फेबियन एक हिस्ट्री में जनरल रहे हैं, लीडर रहे हैं, बेसिकली एक रूरल शासक जिसको आप कह सकते रहे हैं, जिनका नाम है क्विंटस फेबियस मैक्सिमस, ठीक है। अब ये एक तरीके से रोम के स्टेट्स पर्सन थे, स्टेट्समैन थे, वहीं के रूलर थे। इनमें कमी थी, ये हार गए थे अपने समय में।
किसी दूसरे देश से जब लड़ाई हुई थी तो हार गए थे, और इसका कारण ये था कि इन्होंने ना फैसला ही नहीं लिया लंबे समय तक, कोई डिसीजन ही नहीं लिया कि लड़ाई कैसे लड़नी है, है ना, मतलब बहुत ही स्लो एक्ट कर रहे थे, इस वजह से हार गए। मेरी बात आप समझिए, एक व्यक्ति युद्ध में हार जाता है युद्ध रणनीति की वजह से, बहादुरी ना होने की वजह से नहीं, युद्ध रणनीति की वजह से। और रणनीति में क्या कमी थी? प्रत्येक फैसला, हर प्रकार का फैसला बहुत देरी में लिया गया, बहुत देरी में लिया गया, तो वहीं से ये फेबियन वर्ड आ गया। तो जब आप कोई भी फैसला लेने में, कोई भी डिसीजन लेने में बहुत आप डिले कर दे, this is called Fabian policy, जिसे आप रेड टेपिज्म भी कह सकते हैं, लाल फीताशाही जिसको कह सकते हैं, red tapism, the policy of delaying work. Example देखिए, the government is known for applying Fabian policy, सरकारें इसी के लिए जानी जाती हैं, thus by delaying the implementation of schemes designed for common man, है ना, आम लोगों के हित के लिए जो पॉलिसीज बनाई जाती हैं उनको, उनका इम्प्लीमेंटेशन जो है बहुत लेट करती है सरकार। इससे क्या होता है, आम आदमी को वो लाभ नहीं मिल पाता that he suppose to get. तो फेबियन पॉलिसी, डिले करते रहना। मुझे उम्मीद है कि मेरे समझाने के तरीके से आपको मैक्सिमम idioms जो है वो सुन के ही याद हो जाते होंगे, याद नहीं करने पड़ते होंगे। फेस द म्यूजिक, <laughs> सामना करना म्यूजिक का। बस यहाँ पे म्यूजिक का मीनिंग ऑपोजिट है, यहाँ पर म्यूजिक का मतलब अब्यूज से है, किसी की गालियों का सामना करना, किसी के गुस्से का सामना करना। म्यूजिक, वैसे तो म्यूजिक बड़ा अच्छा लगता है, धुन बजती है, अच्छे अच्छे शब्द आते हैं, लेकिन यहाँ पर म्यूजिक का मतलब है कि जब कोई चिल्ला रहा हो आप पे, गुस्सा कर रहा हो ना, तो जो आपको सत्तर बातें वो बता रहा हो वो म्यूजिक, तो उसको फेस करना क्या है, <laughs> आनंद वाली बात है? नहीं, उसको फेस करने में बड़ी बेइज्जती वाली बात है ना। तो अपमान सहना, फेस द म्यूजिक, किसी के गुस्से का शिकार होना, डांट सहना, फेस द म्यूजिक। जैसे आपने कोई गलती की तो घर वाले अब आपको डांटेंगे, बहुत गरियाएंगे आपके पिताजी, तो you will have to face the music, इस तरीके से। सो बेयर द डिसऑनर और क्रिटिसिज्म, आलोचना सहना, अपमान सहना, किसी की गालियां सुनना, किसी की गालियां सुनना, किसी के गुस्से को सहना। When my friend saw the principal coming, जब मेरे दोस्तों ने देखा कि प्रिंसिपल साहब आ रहे हैं, they ran away immediately, वो तुरंत भाग गए वहां से जहां थे, and left me alone to face the music, और मुझे अकेला छोड़ गया। अब तुम मरो साले, तुम प्रिंसिपल साहब के गुस्से को झेलो, हम तो चले, है ना। वो सब भाग गए और मैं बचा। अब प्रिंसिपल साहब ने सारी गुस्सा मेरे ही ऊपर निकाल दी। I myself had to face the music alone, मुझे अकेले ही सब गुस्सा सहना पड़ा एक तरीके से।
फेयर एंड स्क्वायर, ये तो एक कॉमन और पॉपुलर इडियम है। फेयर, साफ, स्क्वायर, ये देखिए ना, मैथमेटिक्स का, ज्योमेट्री का ये फिगर है। स्क्वायर से बेहतर कोई फिगर नहीं, क्योंकि चारों साइड्स बराबर है, चारों परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री पे है। बेस्ट जो है ये शेप है। आप घर चाहते हैं कि स्क्वायर हो ना, आप ट्रायंगुलर चाहते हैं ना, रोम्बस चाहते हैं ना, ऑक्टागन चाहते हैं, पॉलीगॉन चाहते चाहते हैं, आप चाहते हैं वो स्क्वायर हो। तो जो बहुत सही है, जो बिल्कुल सही है, अपराइट, स्ट्रेट फॉरवर्ड है ना, स्पष्ट, जिसमें कोई कमी ना हो, कोई खामी ना हो, निष्पक्ष हो एक तरीके से, फेयर एंड स्क्वायर, निष्पक्ष बोलते नहीं, फेयर ट्रायल होना चाहिए, अनफेयर नहीं होना चाहिए, तो निष्पक्ष तरीके से कोई काम किया जाए। Our approach on any subject और for any person must be fair and square. किसी भी विषय पर या किसी भी मुद्दे पर या किसी भी व्यक्ति को लेकर हमारा जो तरीका है, जो हमारी अप्रोच है, वो अप्रोच कैसी होनी चाहिए? साफ सुथरी, निष्पक्ष होनी चाहिए। Our approach should always be fair and square with respect to any matter or any person. This is called fair and square. So this way we have come to the end of today's session. Hopefully you people have enjoyed it. बहुत सारा नया कंटेंट आपको सीखने को मिला होगा, हाँ, बहुत अच्छा लगा होगा मेरे पढ़ाने का तरीका भी। सो, आज के लिए अभी इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you so much, bye, take care, have a good day.